अगर आपने किसी आईपीओ में निवेश किया है और उसका अलॉटमेंट नहीं हुआ है तो ऐसा हमेशा होता है कि जिस आईपीओ में निवेश किया गया है, उसमें पैसा समय पर वापस नहीं आता है। ऐसी स्थिति में अगर आपका पैसा अनब्लॉक नहीं हुआ है तो इसे खाते से कैसे अनब्लॉक करें? इसके बारे में जानने का तरीका यहाँ है। आमतौर पर आईपीओ का पैसा 100 परसेंट वापस आता है, जब उसकी समय सीमा समाप्त होती है। और अगर ऐसा नहीं होता है तो ये 15 से 20 दिनों में आपके खाते में स्वतंत्र रूप से वापस हो जाता है। इसके बावजूद अगर एक के बाद एक आईपीओ निकल रहे हैं और आपका पैसा अभी तक अनब्लॉक नहीं हुआ है तो आपको ध्यानपूर्वक उस प्रक्रिया को जानना चाहिए, जिससे आप जल्दी से अपना पैसा प्राप्त कर सकते हैं। आपको स्टॉक ब्रोकर की टाइमलाइन की जांच करनी चाहिए, जहां सभी तिथियों का विवरण होता है कि अलॉटमेंट कब होगा, रिफंड कब आएगा और लिस्टिंग डेट क्या होगी। आपको यहां देखना होगा कि क्या किसी ने रिवॉक का संदेश प्राप्त किया है, जिसमें बैंक द्वारा अनब्लॉक करने के लिए अनुरोध किया गया है। इसके अलावा आप वहां रजिस्ट्रार आईपीओ को कॉल करके भी पैसा प्राप्त करने की संभावना है, जिनका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दिया गया होता है। आप गूगल पर सर्च करके भी जांच सकते हैं कि आपका आईपीओ रजिस्ट्रार कौन है और उससे संपर्क करके जान सकते हैं कि आपका पैसा क्यों अभी तक अनब्लॉक नहीं हुआ है। अगर इसके बावजूद भी पैसा वापस नहीं होता है तो आप बैंक को एक एप्लीकेशन के द्वारा पैसे को अनलॉक करवा सकते हैं, जिसका पूरा फॉर्मेट आपको डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है। इसमें आपको आवश्यक दस्तावेजों की फोटोकॉपी शामिल करनी होती है, जैसे PAN card, इस आधार कार्ड, बैंक पासबुक। ये सब फोटोकॉपी एप्लीकेशन के साथ लगाकर संबंधित बैंक में देनी होती है, जिससे बैंक आपके ब्लॉक किए गए पैसे को अनब्लॉक कर सकता है। ये सभी प्रक्रियाएं आपको जल्दी से जल्दी आपका पैसा वापस लेने में मदद कर सकती हैं, और यदि ऑटोमेटिक अनब्लॉक नहीं होता है तो आपको जो भी तरीके हमने बताए हैं, यह सब ट्राई करने होंगे। अगर आप ये सब नहीं भी करते हो तो पैसा आपका 20-30 दिनों के अंदर अपने आप आ जाता है। जानकारी पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।